Hello and welcome to Sports Yaari. Impact player, ये जो टर्म है आज आप दिन भर इसका इस्तेमाल भी होते हुए बहुत सुनेंगे और सबकी कोशिश ये होगी कि जानने की IMPACT PLAYER है क्या। तो IMPACT PLAYER नियम जो है बीसीसीआई इंट्रोड्यूस करने वाली है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में और T20 cricket में इसका इस्तेमाल होगा। थोड़ा सा अगर आपको रिलेट करके बताऊं तो कुछ वैसा ही है जैसे एक बारी सुपर सब रूल आया था, बिग बैश में आपने देखा था कि एक्स फैक्टर का एक रूल आया था। तो इस नियम के बारे में इस वीडियो में आपको समझाएंगे भी और सैयद मुश्ताक में तो इंट्रोड्यूस हो रहा है, बट अगर वहां पर सब कुछ ठीक रहा और टीम उसको समझ पाई, और बहुत कुछ डिपेंड करेगा क्योंकि IPL एक आपको पता है कि डिफरेंटली ही जो है पूरी तरीके से जो है रन होती है और तमाम चीज़ें उसमें देखनी होती है, तो हो सकता है शायद आपको जो है IPL में भी आगे इंप्लीमेंट होते हुए दिखे। लेकिन एक चीज़ साफ कर दें कि सुपर सब का नियम चाहे रहा हो, चाहे वो एक्स फैक्टर का नियम रहा हो, बिग बैश में ये नियम आए ज़रूर, बट उस तरीके से सस्टेन नहीं कर पाए और थोड़ा सा कहीं ना कहीं खेल को अलग ज़रूर कर देते हैं। किस तरीके से अलग करते हैं इस वीडियो में आपको समझाएंगे। तो आपको पहले समझाते हैं कि IMPACT PLAYER का नियम है क्या। अक्टूबर 11 से जो है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी है, वहां से ये नियम इंप्लीमेंट किया जाएगा और अभी स्टेट एसोसिएशंस को बीसीसीआई ने भेजा है पूरा डिटेल में कि क्या कुछ है। तो एक नज़र डाल लेते हैं इस नियम पर कि क्या कुछ इस नियम में चीज़ें होंगी, जहां पर आप अदर देन 11 4 खिलाड़ियों के नाम दोगे, जो 4 खिलाड़ी रिप्लेस कर सकते हैं किसी भी एक खिलाड़ी को जो कि प्लेइंग 11 में है, यानी कि आप 11 में से एक खिलाड़ी को मैच के दौरान रिप्लेस कर सकते हो। लेकिन इसमें एक खास चीज जो दूसरा पॉइंट है कि ये नियम आपको अप्लाई करना जरूरी हो जाएगा 14वां ओवर जब खत्म होगा उससे पहले पहले आपको ये नियम अगर आपको अप्लाई करना है तो वो 14वें ओवर से पहले करना है। और उसको अप्लाई करने का जो है प्रोसेस यही है कि आप जो ऑफिशियल्स हैं, फोर्थ अंपायर है, उनको आप बताओगे और फिर वहां से जो है वो उसको अलाउ कर दिया जाएगा। जो रिप्लेसमेंट प्लेयर आएगा वो बल्लेबाजी भी कर सकता है और वो गेंदबाजी भी कर सकता है, वो 4 ओवर पूरे डाल सकता है। अगर सपोज उन 14 ओवर्स के दौरान किसी एक बॉलर ने ऑलरेडी 4 ओवर्स डाल दिए हैं, उसके बाद भी वो आकर जो IMPACT PLAYER है वो फिर भी वो 4 ओवर पूरे डाल सकता है। और जो बैटर अगर आप रिप्लेसमेंट के तौर पर आप ऐड कर रहे हो तो अगर वो खिलाड़ी आउट हो चुका है तो उसकी जगह भी वो बल्लेबाजी आकर कर सकता है। अब आगे बढ़ते हैं कि अगला क्या है इस नियम के बारे में जो हम आपको समझा रहे हैं। जैसे हमने बताया कि replacement for a batter was dismissed, यानी कि अगर खिलाड़ी कोई आउट हो गया है तो उनकी जगह पर भी वो आ सकते हैं। और जो एक बारी अगर रिप्लेस कर दिया गया है खिलाड़ी तो ये चीज साफ है कि वो वहां पर एज अ सब्स्टिट्यूट फील्डर भी नहीं आ पाएगा। और इंट्रोडक्शन जो रहेगी, कभी भी अगर आपका जो रिप्लेसमेंट प्लेयर आएगा वो आएगा या तो एंड ऑफ एन ओवर, यानी कि एक ओवर खत्म होने के बाद ही आएगा, ओवर के बीच में नहीं आ पाएगा। सपोज इक्वेशन या कुछ ऐसा बन रहा हो तो बीच में नहीं आ पाएगा। या तो हाँ विकेट गिर गई हो तो जो बैटिंग साइड से अगर रिप्लेसमेंट प्लेयर है तो फॉल ऑफ विकेट पर जरूर आ जाएगा, या फिर फील्डिंग साइड से अगर रिप्लेसमेंट प्लेयर है जो IMPACT PLAYER आ रहा है तो फील्डिंग के दौरान अगर किसी को इंजरी हो गई तो वहां पर भी वो आ सकता है। अब थोड़ा सा जो है आगे बढ़ते हैं किस तरीके से चीज़ है यहाँ पर। तो आखिरी पॉइंट जिसमें यह है कि ये एप्लीकेबल नहीं होगा अगर खेल यानी 20 ओवर का खेल जो है अगर वो 10 ओवर या उससे कम का हो जाए, अगर उससे कम का ही खेल हो रहा होगा तो वहां पर IMPACT PLAYER इंट्रोड्यूस नहीं किया जाएगा। हाँ, लेकिन अलग अलग नियम इसमें भी जरूर है, क्योंकि अगर शॉर्ट एंड गेम होता है तो उसके हिसाब से जो है अलग अलग वहां पर बताया गया है कि भाई कितने ओवर तक आपको इंट्रोड्यूस करना है अगर गेम जो है वो छोटा होता है। इसको थोड़ा सा आपको आसान करने के लिए, जो क्योंकि बीसीसीआई की तरफ से भी उन्होंने रेफरेंसेस दे रखे हैं, तो उसको समझाने के लिए अगर आपको थोड़ा सा बताऊं तो उसमें ऐसा है कि सपोज एक टीम जो बल्लेबाजी कर रही है उसकी विकेट्स गिर रही है, बड़ी ज़्यादा उनकी विकेट्स गिर रही है, अगर उनकी विकेट्स गिर रही होगी तो वहां पर वो ऐड कर सकते हैं एक एक्स्ट्रा बैटर। तो आप उस एक्स्ट्रा बैटर को जब ऐड कर दोगे तो वो रिप्लेस कर देगा आपकी प्लेइंग 11 में एक ऐसे बल्लेबाज को जो ऑलरेडी आउट हो चुका है, तो आप थोड़ी सी टोटल वहां पर लगा सकते हो बोर्ड पर। या फिर दूसरा केस ये है कि जो दूसरी फील्डिंग साइड है वो अगर चाहे और देखे कि भाई विकेटें इनकी गिर रही है, हमें बैटिंग की उतनी लंबी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो हम क्यों ना एक और एक्स्ट्रा बॉलर ऐड कर लें कंडीशंस को देखते हुए कि एक एक्स्ट्रा बॉलर हमारे में ऐड हो जाएगा और वो जल्दी विकेट लेने में काम भी कर जाएगा। या फिर इनिंग्स जब हो जाएगी टोटल देखते हुए उनको लगेगा कि भाई हमें चेज में एक एक्स्ट्रा बैटर और चाहिए, तो वहां पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सपोज एग्जाम्पल ये है कि सूर्य कुमार यादव ने जो है बल्लेबाजी कर ली है इंडिया के लिहाज से, हालांकि ये नियम अगर अभी इंटरनेशनल क्रिकेट में होता तो बड़ा फायदेमंद होता, क्योंकि जडेजा की इंजरी की वजह से हम बड़ा जूझ रहे हैं। तो थोड़ा सा रेफरेंस के तौर पर है कि सूर्या आए, सूर्या ने बल्लेबाजी कर ली, अब वो गेंदबाजी तो करते नहीं है, तो उनकी जगह पर आप IMPACT PLAYER के तौर पर ले आओ अक्षर पटेल या फिर रविचंद्रन अश्विन जो आकर गेंदबाजी कर देंगे। सिमिलरली अगर इंडिया फील्डिंग कर रही है और अर्शदीप सिंह ने गेंदबाजी कर ली है, अर्शदीप ने गेंदबाजी करी, अर्शदीप आपको पता है कि विद the bat आपको उतना ज़्यादा वो नंबर 11 पर 10 पर ही आएंगे, तो अर्शदीप की जगह आपने रिप्लेसमेंट प्लेयर में अगर ऋषभ पंत टीम से बाहर उन सब्स्टिट्यूट्स में कहीं थे तो as a impact player Rishabh Pant को आपने अंदर ले आए बल्लेबाजी के लिए। तो कुछ इस तरीके से नियम काम आएगा, जिससे मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा था कि वो उसमें थोड़ा सा मज़ा जो है आपका ख़राब हो जाता है। जैसे हम काफ़ी बार जैसे IPL में बात हो रही है कि अगर IPL में भी आगे इंप्लीमेंट हो तो शायद जो समस्या से राजस्थान रॉयल्स जूझ रही थी बैलेंस को देखते हुए, तो उसको बहुत ज़्यादा आसान कर देता है, क्योंकि जब एक 11 आपको चुननी होती है तो उसमें एक ज़्यादा आपको मज़ा आता है और ज़्यादा चैलेंज रहता है। लेकिन स्ट्रेटेजिकली ये एक अलग सा नियम है जो चीज़ों को बदल सकता है T20 cricket में। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में ज़रूर दिखेगा। इससे ये एक प्लस के तौर पर आप देखें अगर सैयद मुश्ताक में इंप्लीमेंट होता है तो वहाँ पर यह कि डोमेस्टिक में जो प्लेयर्स हैं जिनमें शायद एक आधे प्लेयर मिस आउट कर जाते हैं कभी कभी कॉम्बिनेशन के लिहाज से, वो अनलकी रह जाते हैं कि बाहर बैठते हैं, तो आपको फीचर होते हुए 11 की जगह जो है 12 खिलाड़ी नजर आ जाएंगे। लेकिन कभी भी होगा ये कि बल्लेबाजी जो है 11 ही करेंगे, उसमें ऐसा नहीं होगा कि जी 12 प्लेयर्स बैटर वहां पर आपको दिखेंगे जो बैटिंग कर रहे हैं, 11 नहीं बल्लेबाजी करनी है, बट आप उनको एज अ रिप्लेसमेंट ला सकते हो 11 में जो खिलाड़ी आपके उस लाइनअप में ऑलरेडी हैं, और जो 4 आपके सब्स्टिट्यूट अलग से आप नेम करोगे यानी कि 11 + 4, उनमें से किसी एक को आप अंदर डाल सकते हो। तो अब इसमें भी बड़ा आपको रखना पड़ेगा कि भाई कि 11 प्लस, वैसे तो स्क्वाड 15-15 के जैसे हम देखते हैं अमूमन, बट अगर आप वो 4 पर्टिकुलरली नेम कर रहे हो तो हो सकता है आपकी सोच ऐसे रहेगी कि एक स्पिनर डालो, एक मीडियम पेसर डालो, एक ऑलराउंडर डालो और एक बैटर डालो, ताकि आपके पास विकल्प हर तरीके का मौजूद हो। तो ये है IMPACT PLAYER का नियम, जिसके बारे में आप अब से लेकर आने वाले समय में, और जब सैयद मुश्ताक अली शुरू हो जाएगी और फिर अगर IPL में भी बीसीसीआई सोचती है कि इसको लाने की, तो फिर आप लगातार चर्चा में सुनोगे। तो इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया हो, इन्फॉर्मेशन आपको अगर समझ में आया हो, कोशिश जो करी समझाने की, तो लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें, और अगर आपने अभी तक Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, CINEMA BEAST को भी सब्सक्राइब करें और sportsyari.com जो हमारी Website है वो भी विजिट करें। अभी आपसे इजाज़त लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।